नमस्कार दोस्तों, मैं प्रीति शर्मा TheFactEye में आपका स्वागत है। आज हम डेरा सच्चा सौदा के फॉलोअर्स के पास पहुंचे हैं, बाबा राम रहीम जी को जो मानते हैं उन लोगों के पास पहुंचे हैं। हम आपको लाइव दिखा रहे हैं, सीधी बात करवा रहे हैं उन लोगों से जो आज भी बाबा राम रहीम जी को मानते हैं।
और मैं डॉक्टर ब्रह्म सिंह चौहान, जो पिछले काफ़ी लंबे समय से डेरा सच्चा सौदा में जा रहे हैं और गुरुजी के जो वचन हैं, गुरुजी की जो बातें हैं, जो भी उन्होंने समाज सुधार के लिए जो कार्य चलाए हुए हैं, उन्हें 100% आज तक और आगे भी हम लोग मान रहे हैं, मानते थे और आगे भी जीवन में मानते रहेंगे। जितनी भी एनजीओ काम करती हैं, जो भी भलाई के, मानवता भलाई के या इंसानियत के कार्य जो करती है, उन सभी की एक संगठन है, वो अमेरिका में है। और उस संगठन ने संत डॉक्टर गुरमीत राम रहीम सिंह जी को और बहन हनीप्रीत जी को वहाँ पे बुलाया। बुलाने के लिए बाकायदा ट्वीट किया, वर्ल्ड वाइड उन्होंने इनविटेशन भेजा। कोई उन्होंने लेटर नहीं भेजा कि बंद पॉकेट में जाकर के लेटर नहीं, उन्होंने वर्ल्ड वाइड अपने ट्विटर हैंडल से ट्वीट किया कि आप यहाँ आइए और जितनी भी संस्थाएं यहाँ आएंगी आप उनमें अपना जो पार्ट है या जो अपनी बात है वहाँ रखिए। वो मौका था वर्ल्ड टॉयलेट डे, कि वो एक ऐसा दिन होता है कि जहाँ पे सभी एनजीओ के जितने भी गणमान्य लोग होते हैं वो वहाँ आकर के अपनी अपनी बातें बताते हैं और रिप्रेजेंट करते हैं अपने आप को। तो ऐसे वर्ल्ड वाइड मौके पर संत डॉक्टर गुरमीत राम रहीम सिंह जी को बुलाना ये साबित करता है कि वाकई में ही जो गुरुजी ने इंसानियत के लिए कार्य किए हैं वो वाकई में ही बेमिसाल कार्य हैं। उन्हें हमारा इंडिया ही नहीं, अपने आसपास के देश ही नहीं, पूरा संसार ये जानता है कि डेरा सच्चा सौदा के गुरुजी और उनके फॉलोवर किस तरह का कार्य करते हैं। ये अपने आप में वो प्रमाणित चीज है जो ये दर्शाता है, और इस चीज का ये प्रूफ भी है कि दुनिया मानती है कि डेरा सच्चा सौदा क्या है, डेरा सच्चा सौदा के अंदर किस तरह के मानवता भलाई के कार्य किए जाते हैं और गुरुजी ने कितने लोगों का जीवन बदला है, कितने लोगों को बुराई छुड़ा करके और अच्छाई की तरफ जोड़ा है, ये सब जग जाहिर है। कहीं बंद कमरे की बात नहीं हम कर रहे हैं।
ये था वो सच जो हम आपने लोगों की जुबानी देखा। हम किसी सूत्रों के द्वारा आपके तक कोई न्यूज़ नहीं पहुंचा रहे, हम डायरेक्ट लोगों से बात कर रहे हैं। ये वो लोग थे जो डेरा सच्चा सौदा में काफी लंबे समय से जा रहे हैं। आप लोगों ने देखा ये क्या बता रहे हैं और मीडिया ने सूत्रों के हवाले से आप तक क्या न्यूज़ पहुंचाई। जुड़े रहिए ऐसी खबरें जानने के लिए, सच्ची बातें जानने के लिए TheFactEye के साथ।